Khelkood Ka Mahattv. अरुण, अरे गौरव, यह क्या? निखिल तुम्हें बुलाने आया पर तुम खेलने नहीं गए। गौरव, भैया मैं क्या करूं, मुझे अभी स्कूल का काम करना है, खेलना मेरे बस की बात नहीं। अरुण, तो यह काम तुमने सुबह से क्यों नहीं किया? सारा समय यूं ही बर्बाद किया। और मनु तुम तुम क्यों दूरदर्शन से चिपके बैठे हो? क्या तुम्हें भी खेलने नहीं जाना? मनु, नहीं भैया, मैं दूरदर्शन पर एक बड़ी मज़ेदार फिल्म देख रहा हूँ। देखो रजनीकांत शक्ति कपूर की क्या जोरों से धुनाई कर रहा है, उसने तो दुश्मनों के छक्के छुड़ा दिए। अरुण, फिल्म तो आती ही रहती है, तुम सारा समय दूरदर्शन में ही लगे रहते हो। जानते हो, इतनी देर तक tv देखने से आंखें खराब हो जाती हैं। संध्या समय थोड़ी देर खेलकूद भी बहुत आवश्यक है। घर से निकलो और बाहर पार्क में जाकर बच्चों के साथ खेलो, बाकी काम बाद में करना। गौरव और मनु, ठीक है भैया, पर यह तो बताइए कि खेलकूद आवश्यक क्यों है? बिन्नू तो सारा समय खेलता रहता है, पर उसे तो घर में खूब डांट पड़ती है। अरुण, बिन्नू केवल खेलता है, पढ़ता नहीं। डांट इसलिए पड़ती है, पढ़ाई के समय पढ़ना चाहिए और थोड़ा समय खेलना चाहिए। तुम्हारे स्कूल में भी तो एक पीरियड खेल कूद का होता है। खेल न केवल उत्तम व्यायाम है, बल्कि इससे शरीर का विकास होता है, रक्त का संचार तीव्र होता है, चुस्ती और स्फूर्ति आती है, मन प्रसन्न होता है और फिर बालक पढ़ाई भी अच्छी तरह कर सकता है। आजकल विद्यालयों में भी खेलों को बहुत महत्व दिया जाता है। खेलों से मेलजोल तथा आगे बढ़ने की भावना का विकास होता है। जो बच्चे खेलकूद में भाग नहीं लेते वे चिड़चिड़े और सुस्त हो जाते हैं। उन्हें सबके साथ हिल मिल कर रहना भी नहीं आता। तरह तरह के खेल खेलने से बालक में खेल भावना का विकास होता है। वह छोटी छोटी हार से निराश नहीं होता। मनु, सच भैया, आपने तो आज बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताई हैं। अब तो मैं सब काम समय पर ही किया करूंगा। मैंने तो कमर कस ली है। गौरव, मुझे भी समझ आ गया कि विद्यार्थी को पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद की ओर भी ध्यान देना चाहिए। चलो मनु, बाहर फुटबॉल खेलते हैं, बाकी सब काम बाद में आकर करेंगे। दोनों जाते हैं।